हेलो दोस्तों, मैं Indresh Yadav अपने YouTube channel Indresh Yadav official में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, हमारी क्या है, चार बजे किस चीज़ की चलती है? चार बजे हमारी पर डे किसकी चलती है? जीके, जीके और जीएस की क्लास चलती है, ठीक है। जीके और जीएस की तीन दिन जीके चलती है, तीन दिन हिंदी चलती है, ठीक है। तो आज हम geography, geography, geography के इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। Geography के इंट्रोडक्शन के बारे में मेरी हैंड रिटन नोट्स है, आप लोग एक बार ज़रूर इसको जो है पढ़िएगा। थोड़ा सा आप लोग बताइएगा कि मतलब क्लियर है कि नहीं, जो है जो पीडीएफ है वो क्लियर है कि नहीं, ठीक है। चलिए आइए चलते हैं, एक स्टार्ट करते हैं, ठीक। Geography, <clears throat> जो हमारी Geography है, Geography दो शब्द से मिलके बनी है, ठीक है। किससे? दो शब्द से मिलके बनी है। किससे किससे? एक जियो से और एक, एक किससे? एक ग्राफी शब्द से, ठीक है, एक ग्राफी शब्द से, ठीक है। जियो का मतलब होता है अर्थ, क्या होता है? ई आर अर्थ होता है। और ग्राफी का मतलब होता है डिस्क्रिप्शन, क्या होता है? डिस्क्रिप्शन, ठीक है। Geography का मतलब होता है पृथ्वी का वर्णन करना ही क्या कहलाता है? भूगोल कहलाता है। हिंदी में इसे क्या कहते हैं? भूगोल। Geography को हिंदी में क्या कहते हैं? भूगोल। पृथ्वी का वर्णन करना ही, पृथ्वी के बारे में, उसकी कृषि, जलवायु, इन सब का वर्णन, पृथ्वी पे जितने भी जलाशय, नदियाँ, झील, इनके बारे में स्टडी करना ही हमारा क्या कहलाता है? Geography कहलाता है, Geography कहलाता है, ठीक है। चलिए, इस पे कितने तत्व हैं, कहाँ पे झील है, कहाँ पे नदियाँ हैं, कहाँ पे सागर हैं, ये सब स्टडी करना ही हमारा क्या है? Geography है, ठीक। आइए नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या करा, आधुनिक, जो इसमें आधुनिक Geography के जनक कौन है? तो वो हैं Alexander von, Alexander von Humboldt हैं। कौन है? अलेक्जेंडर वान हम्बोल्ट, जो कहाँ के हैं? जर्मनी के हैं, ठीक है। कहाँ के हैं? जर्मनी के, ठीक। इस बात को आप लोग याद रखेंगे कि आधुनिक भूगोल का जनक किसे कहा जाता है? तो अलेक्जेंडर वान हम्बोल्ट को कहा जाता है। वो कहाँ के हैं? जर्मनी के हैं, ठीक है। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। पॉइंट पॉइंट वाइज मैंने लिखा है। जियोग्राफिका, जियोग्राफिका शब्द का प्रयोग, जियोग्राफिका ऐसे लिखते हैं, जियो, आप लोगों को नहीं दिख रहा तो मैं लिख दे रहा हूँ, जियोग्राफिका, जियोग्राफिका ऐसे, ठीक। जियोग्राफिका शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? तो हेरोडोटस्थनीज ने। यह एक क्या थे? हेरोडोटस्थनीज ने किया था। यह एक यूनानी वैज्ञानिक थे। क्या थे? एक यूनानी वैज्ञानिक थे, ठीक। आप लोग इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। और इससे कुछ रिलेटेड जो पुस्तकें हैं उनके बारे में बताया गया है सब। तो हमारी जो किताब उल हिंद, यह भी एक भूगोल पे ही स्थित थी, भारत के भूगोल के बारे में जानकारी देती है। कुत्ता क्या है? किताब उल हिंद, इसको किसने लिखा था? तो अलबरूनी द्वारा, ठीक है। अलबरूनी द्वारा एक प्रसिद्ध कृति है जो भारत के भूगोल के बारे में क्या करती है? बताती है, ठीक है। किताब उल हिंद किसकी, किसके द्वारा लिखित है? अलबरूनी के द्वारा, ठीक है। और भारत भूगोल के पिता किसे कहा जाता है? तो कहते हैं फेडरिक रेटजेल को। किसको कहते हैं? फेडरिक रेटजेल को। आप लोग याद रखेंगे किसको कहा जाता है? तो फेडरिक, फेडरिक रेटजेल है। कौन है? रेटजेल है, ठीक है।
और सुबह हमारी आठ बजे मैथ की क्लास आज हुई है, ठीक है, सुबह आठ बजे। जो लोग नहीं देखे हैं वो लोग जा करके उसको जो है देख लें, बहुत अच्छी है, बहुत बेहतरीन मैथ की क्लास हुई है, जिसमें यूपी TET, UPTET वाले बच्चे, Supertet की जो वैकेंसी आने वाली है, अभी जो हाल ही में सूचना है कि सैंतीस हज़ार जो Supertet की क्या आ रही है वैकेंसी आ रही है, तो आप लोग विशेषकर अभी से लग जाइए जो है, ठीक है, Supertet वाले। और करंट अफेयर, करंट अफेयर का मैंने कल रिवीजन कराया था नवंबर का, तो आप लोग अभी से मेरे साथ जुड़े रहेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को फ़ायदा होगा, क्योंकि करंट अफेयर का जो थर्टी परसेंट क्या आता है, थर्टी क्वेश्चन आते हैं हमारे जो है Supertet वालों के लिए, ठीक है। Lekhpal वाले विशेषकर लेख Lekhpal वालों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और UP Police, ये बच्चे जो है विशेषकर ध्यान दें, ठीक है। और अगला चलिए, ठीक है, मानव भूगोल के पिता किसको कहा जाता है, तो मैंने बताया जो मानव भूगोल के पिता फ्रेडरिक रेटजेल है, ठीक है। आइए, भारत को पहले क्या क्या कहा जाता था इसके बारे में देखिए बताते। भारत का चार नाम है, ठीक है, कौन कौन सा, एक है पहले इंडिया, इंडिया जो है, इंडिया को क्या कहा जाता है, आर्यव्रत भी कहा जाता है, आर्यव्रत भी कहा जाता है। ये उत्तर भारत में बसने वाले आर्यों के नाम पर क्या है, आर्यव्रत रखे। उत्तर भारत का मतलब किधर, जो हमारा ये वाला हिस्सा है, ठीक है, ये वाला हिस्सा जम्मू कश्मीर वाला, ठीक है, यहाँ हमारा क्या है, ये इस साइड हमारा क्या लद्दाख पड़ जाता है, ठीक है, लद्दाख, यहाँ जम्मू एंड कश्मीर, इधर हिमाचल प्रदेश, पंजाब, इस वाले हिस्से में जो उत्तर भारत के हिस्से हैं, इधर जो आर्य बसते थे उन्हीं के नाम पे भारत का जो है नाम आर्यावर्त भी कहा जाता था, ठीक है। मेरे ख्याल से आप लोगों को ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी। तो भारत किस लिए पड़ा था, आर्यों के शक्तिशाली राजा थे जिन भरत के नाम पर ही इन, इस देश का नाम भारत पड़ा। आर्यों के एक शक्तिशाली राजा थे जिनका नाम क्या था, भरत था, ठीक है, उन्हीं के नाम पे भारत का नाम क्या पड़ा, इंडिया का नाम जो है भारत पड़ा, ठीक है। ये भी आप लोगों को समझ में आ गया क्यों कहा जाता है। हिंदुस्तान कैसे पड़ा भारत का नाम, जो ईरानी पारसियों के द्वारा, जो ईरानी थे, ईरानियों और पारसियों के द्वारा जो है इसका नाम क्या पड़ा, हिंदुस्तान पड़ा, ठीक है, हिंदुस्तान पड़ा, ठीक है, क्योंकि और इसका नाम है जम्बूद्वीप, ये तो कंफर्म पूछता है, कई एग्जाम में पूछा है, जम्बूद्वीप भारत का नाम कैसे पड़ा, जम्बूद्वीप, ठीक है। जम्बूद्वीप जो है किसमें कहा जाता है, बौद्ध, जो बौद्ध काल में इसको क्या कहा जाता है, भारत को बौद्ध काल में जम्बूद्वीप कहा जाता था। बौद्ध काल में क्या कहा जाता था, जम्बूद्वीप कहा जाता था। पुराणों के द्वारा ही इसका नाम पड़ा है ना, ठीक है, पुराणों के नाम पे ही इसका भारत का नाम जो है जम्बूद्वीप। अब आइए लोकेशन के बारे में, इसकी लोकेशन पहले देखते हैं। पहले ये अक्षांश और देशांतर के बारे में सीख लेते हैं, तब तो हम जानेंगे क्या होता है। तो ग्लोब, ग्लोब हमारा क्या होता है, जिसपे पूरे संसार का मैप को ही हम क्या कहते हैं, ग्लोब कहते हैं। पृथ्वी के पूरे प्रारूप को ही हम क्या कहते हैं, ग्लोब कहते हैं। ग्लोब दो भागों में बांटा रहता है, ठीक है, जो एक अक्षांश रेखाएं होती हैं, ठीक है, इस पे कौन सी एक अक्षांश रेखाएं होती हैं, ये वो क्षैतिज होती हैं, या लॉन्गिट्यूड, एक वर्टिकल रेखाएं जो होती हैं वर्टिकल, ठीक है, वर्टिकल रेखाएं, उसको ऊर्ध्वाधर या उसी को कहते हैं देशांतर रेखाएं, ठीक है, क्या देशांतर, ठीक है, देशांतर जो ऐसे होती हैं, ये हमारी जीरो डिग्री की, इसको क्या कहते हैं, भूमध्य रेखा। क्या कहते हैं, भूमध्य रेखा, ठीक है, भूमध्य रेखा। और इसको साढ़े तेईस अंश, साढ़े तेईस अंश उत्तरी अक्षांश, इसको कहते हैं कर्क रेखा, ठीक है। कौन सी रेखा कहते हैं, कर्क रेखा। उसके जस्ट नीचे उतने ही डिग्री पर साढ़े तेईस अंश पे कौन सी हमारी मकर रेखा है, ठीक है, मकर रेखा है, इसे दक्षिणी अक्षांश कहते हैं, ठीक। मेरे ख्याल से अक्षांश रेखाएं आप लोगों को क्या समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए आइए आगे देखते हैं। देखिए वैसा ही सेम टू सेम यहाँ पे बना है, ठीक। आइए कुछ और डिटेल जान लेते हैं। जीरो डिग्री रेखा को हम क्या कहते हैं, जीरो डिग्री को भूमध्य रेखा, इसका तीन नाम है, विषुवत रेखा, इक्वेटर भी कहते हैं। कौन कौन सा, विषुवत, इक्वेटर और भूमध्य रेखा। सबसे बड़ा, सबसे बड़ा वृत्त भी यही हमारी है, जीरो डिग्री हमारा सबसे बड़ा, सबसे बड़ा, सबसे पूछेगा सबसे बड़ा वृत्त जो, वृत्त जो अक्षांश पर है वो कौन सा है, तो वो हमारी भूमध्य, भूमध्य रेखा सबसे बड़ा वृत्त है, ठीक है, वृत्त नुमा है, ठीक है। हमें फ्रंट का व्यू दिखता है, ऐसी रेखाएं रहती हैं, ठीक है। ये हमारा सर्किल हो गया तो रेखाएं ऐसे बनती हैं, ठीक। तो एक अंदर रहती है एक बाहर रहती है, ठीक। हमें दिखाई तो सबसे बड़ा वृत्त हमारा कौन सा है, भूमध्य रेखा है, ठीक है। मकर रेखा आप लोग जानते हैं साढ़े तेईस अंश दक्षिणी अक्षांश में और कर्क रेखा साढ़े तेईस अंश उत्तरी अक्षांश में होता है, ठीक है। आप लोगों को मेरे ख्याल से समझ में आ गया हो। और हमारी जो भूमध्य रेखा की लंबाई कितनी है, भूमध्य रेखा की लंबाई बताइए, भूमध्य रेखा की लंबाई है चार, कितनी है, चालीस हज़ार है चार हज़ार, चालीस हज़ार छिहत्तर किलोमीटर है। कितनी है, चालीस हज़ार छिहत्तर, ये तो इम्पोर्टेंट है, चालीस हज़ार छिहत्तर किलोमीटर है, चालीस हज़ार छिहत्तर किलोमीटर यहाँ पे लिखा गया है, ठीक है। आप लोग देख लीजिएगा, हर चीज़ हर एक पॉइंट पॉइंट लिखा है, आप लोग बस ध्यान से देखिए जो है, ठीक है। चालीस हज़ार छिहत्तर किलोमीटर किसकी है, भूमध्य रेखा की लंबाई है, ठीक। आप लोगों को मेरे ख्याल से याद रखना हो जाएगा, ठीक है। अक्षांश रेखाएं, अब बताइए अक्षांश रेखाएं जो हमारी होती हैं, यहाँ देखिए क्या लिखा गया, अक्षांश रेखाएं एक लाइन नहीं होती हैं बल्कि ये क्या होती है, सर्किल होती है। मैंने पहले ही आपको बताया कि ये लाइन नहीं होती बल्कि क्या होती है, सर्किल होते हैं, ठीक है। उनका हमें फ्रंट व्यू दिखता है और बैक व्यू नहीं दिखता है, ठीक है। इसमें जो अक्षांश कभी कभी पूछता है टोटल अक्षांश, अगर पूछेगा टोटल अक्षांश कितना पूछेगा, टोटल अक्षांश पूछेगा, ठीक है। टोटल अक्षांश पूछेगा तो हमारा नब्बे क्या होती है, नब्बे उत्तरी होती है, ये हमारा जीरो डिग्री हो गया, ठीक। तो नब्बे इस साइड हो गई और नब्बे इस साइड हो गई, ठीक है, और एक जीरो डिग्री हो गया। टोटल कितनी हो गई अक्षांशों की संख्या, एक सौ इक्यासी। तो एक सौ इक्यासी अक्षांशों की संख्या कितनी होती है, एक सौ इक्यासी होती है, ठीक है। और टोटल नंबर ऑफ सर्किल क्या होते हैं, टोटल नंबर ऑफ सर्किल मैं समझा देता हूँ, ठीक। एक हमारी इधर हो गई, इस वाले पॉइंट पे क्या बिंदु बनता है तो इसको हम नहीं काउंट करते हैं, ठीक है। तो हमारी सर्किल जो आ जाते हैं तो पॉइंट को थोड़ी सर्किल जो हो गए तो दो कम हो जाते हैं, वन सेवन नाइन। सर्किल कितने हैं, वन सेवन नाइन है, ठीक है, एक सौ उन्यासी है, ठीक है। और कुल अक्षांश रेखाएं, तो ये रेखा पॉइंट को ही तो अक्षांश सर्किल कहे या रेखा कहे तो उनकी संख्या कितनी होगी, अगर पूछे अक्षांशों की संख्या तो एक सौ इक्यासी है, टोटल अक्षांशों की संख्या एक सौ इक्यासी है। और टोटल सर्किल कितने हैं, वन सेवन नाइन है सर्किल, ठीक है। और एक सौ वन सेवन नाइन हमारी रेखाएं हैं, अक्षांश रेखाएं भी हमारी कितनी है, एक सौ उन्यासी ही है, ठीक है।
आइए अगर हम यहीं से इसको कट, कट कर देते हैं तो हम गोलार्ध भी कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? गोलार्ध। इसको दो गोलार्धों में बांटा गया, ठीक है। कौन कौन से? देखिए कौन कौन से, एक उत्तरी गोलार्ध, ठीक है, गोलार्ध देख लीजिए क्यों गोलार्ध कहते हैं, गोलार्ध का मतलब इसे कहते हैं गोलार्ध, ठीक। इसको कहेंगे उत्तरी, सॉरी उत्तरी गोलार्ध ये होगा, ठीक है, उत्तरी गोलार्ध। और नीचे वाले को क्या कहेंगे? दक्षिणी गोलार्ध। क्या कहेंगे? दक्षिणी गोलार्ध। नीचे वाले को क्या कहेंगे? दक्षिणी गोलार्ध। अब किसी को नहीं पता, इंग्लिश में बोलते हैं हेमिस्फेयर, दक्षिणी गोलार्ध, ठीक। गोलार्ध सबको समझ में आ गया होगा ना, ठीक। ये हमारी जीरो डिग्री मान लीजिए, तो हमारा दक्षिणी गोलार्ध, हमारा ऊपर, ऊपर क्या होता है? उत्तरी होता है, नीचे क्या होता है? दक्षिणी होता है। हमारे राइट साइड कौन सा होता है? तो पूर्वी होता है। लेफ्ट साइड कौन सा होता है? तो कौन सा होता है? लेफ्ट हैंड के साइड तो हमारा पश्चिमी होता है, ठीक। मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा। आइए चलिए, जो हमारा पृथ्वी है उस पर कितना परसेंट पानी है ये तो सबको पता होगा मेरे ख्याल से, 70.8% हमारे भाग पे क्या है? जल है। बाकी 29.2% पे हमारा भाग, भूभाग जो है जिसपे स्थल भाग है, ठीक है, स्थल भाग है। इसी पे पूरा हमारा जो सातों महाद्वीप क्या है, स्थित है, ठीक है। सातों महाद्वीप हमारे इसी पे हैं और बाकी 70% पे पानी है। फिर भी पानी की क्या है, लोग कहते हैं कमी है, कमी है, लेकिन पीने योग्य पानी की, पीने योग्य पानी बहुत कम है, ठीक है। जो समुद्र के पानी है वो सब पीने योग्य तो है नहीं, ठीक है। आइए चलिए, उत्तरी गोलार्ध द्वारा, गोलार्ध को स्थलीय गोलार्ध कहते हैं। उत्तरी गोलार्ध जो होता है हमारा ये वाला गोलार्ध, ठीक, इसको हम स्थल, इस पे सबसे ज़्यादा स्थल है, ठीक है, सबसे ज़्यादा स्थल है क्या, इसलिए इसे क्या कहते हैं? स्थलीय गोलार्ध। उत्तरी गोलार्ध को क्या कहते हैं? स्थलीय गोलार्ध कहते हैं, ठीक। आप लोग याद रखिएगा, उत्तरी गोलार्ध को क्या कहते हैं? स्थलीय गोलार्ध कहते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर स्थल की संख्या सबसे ज़्यादा है। उत्तरी गोलार्ध में स्थल की संख्या ज़्यादा है। और दक्षिणी गोलार्ध को हम क्या कहते हैं? जो हमारा दक्षिणी गोलार्ध है उसको कहते हैं जलीय गोलार्ध, क्योंकि यहाँ पे समुद्र ज़्यादा है, इसे जलीय गोलार्ध कहते हैं, ठीक है। कौन सा? जलीय गोलार्ध। आराम आराम से पढ़ेंगे, ठीक है, ज़्यादा जल्दबाजी नहीं, आप लोगों को समझ में आना चाहिए। अगर हमारा ये भारत का जो है परिचय इंट्रोडक्शन खत्म हो जाएगा तो हम भारत की नदियों के बारे में पूरा डिटेल से मेरी अपनी हैंड रिटन नोट्स में आपको समझाऊंगा, ठीक है, और खूब अच्छे से समझाऊंगा, हर एक चीज़ आपको समझ में आ जाएगी, ठीक है। चलिए आइए नेक्स्ट चलते हैं। आप लोग दक्षिणी गोलार्ध, उत्तरी गोलार्ध, सारी चीज़ें, रेखाएं, कर्क रेखा, मकर रेखा, सब समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए, भारत किस रेखा पर स्थित है? तो भारत से होकर के कौन सी रेखा जाती है? तो भारत से होकर के आठ राज्यों से होकर के कौन सी रेखा जाती है? कौन सी रेखा जाती है बताइए? तो हमारी जाती है कर्क रेखा। कर्क रेखा भारत किस रेखा पर है? कर्क रेखा, कर्क रेखा पर स्थित है, ठीक है। कहाँ कहाँ से जाती है? देखिए गुजरात से, सबसे पहले कौन होता है? गुजरात, फिर राजस्थान, मैं बता दे रहा हूँ आगे और बताऊंगा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, ठीक, मध्य प्रदेश, झारखंड, ठीक, झारखंड, ठीक, झारखंड, और हमारा छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़, और छत्तीसगढ़ के बाद बताइए, एक दो तीन चार पाँच हो गए। पश्चिम बंगाल, कहाँ? पश्चिम बंगाल, मिजोरम और त्रिपुरा। पूर्वी के दो राज्य हैं, कौन कौन से हैं? मिजोरम, मिजोरम और त्रिपुरा, ठीक है, मिजोरम और त्रिपुरा, ठीक। अब मेरे ख्याल से आप लोगों को समझ में आ गया। कितने राज्यों से? आठ राज्यों से। देख लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ राज्यों से होकर के भारत की कर्क रेखा गुजरती है, ठीक। समझ में आ गया होगा मेरे ख्याल से। पृथ्वी के बीचों बीच से कौन सी रेखा गुजरती है? तो भूमध्य रेखा। भारत के बीचों बीच से कौन होती है? तो कर्क रेखा। पृथ्वी के बीचों बीच से जो है वो भूमध्य रेखा, जो दो बराबर भागों में बांटती है, दक्षिणी गोलार्ध और उत्तरी गोलार्ध में, ठीक है। ग्रेट सर्किल, अभी मैंने पूछा नहीं, ग्रेट सर्किल बहुत पूछता है, ग्रेट सर्किल पूछेगा तो हमारा जीरो, जीरो डिग्री जो हमारा जो है क्या कहलाएगा? ग्रेट सर्किल कहलाता है, ठीक है। इसे ग्रेट सर्किल भी कहते हैं, जिसकी डिस्टेंस कितनी होती है? चालीस हज़ार छिहत्तर किलोमीटर होती है, चालीस हज़ार छिहत्तर किलोमीटर, जिसे भूमध्य रेखा कहा जाता है। इसकी लंबाई कहेगा भूमध्य रेखा की लंबाई। अब आइए देशांतर के बारे में सीख लेते हैं, ठीक है। देशांतर, देशांतर रेखा जो है, ठीक। जब वर्ल्ड geography पढ़ाएंगे तो इसके बारे में और डिटेल से बताएंगे, ठीक है। अभी तो हम बस भारत के पर्पज से इसको पढ़ रहे हैं, ठीक है। चलिए आइए चलते हैं देशांतर। देशांतर रेखाएं हमारे क्या होती हैं? पूर्व उत्तर से दक्षिण की तरफ खींची जाती हैं, ठीक है, ऐसे खींची जाती है, ठीक। ये जो हमारी होती है वर्टिकल जो लाइन होती है उसी कहते हैं देशांतर रेखाएं, ठीक है। देशांतर रेखाएं ये भी हमारी क्या करती हैं, जो जीरो डिग्री हमारा होता है इसमें एक जीरो डिग्री होता है, ठीक। ये हमें जो एक पूर्वी गोलार्ध में, इसमें भी दो गोलार्ध बनते हैं, इसे पूर्वी गोलार्ध एक बनता है और एक क्या बनता है, पश्चिमी गोलार्ध। इस साइड को क्या कहते हैं, पश्चिमी गोलार्ध। समझ में आप लोगों को आया ना, पश्चिमी गोलार्ध कहते हैं, ठीक, पश्चिमी गोलार्ध, ठीक। चलिए तो हमारा भारत देखिए, यहाँ पे आप लोग इस वाले, इस वाले में देखिए भारत की स्थिति क्या है। जो कर्क रेखा इसके बीचों बीच से होके जा रही है, जिसकी साढ़े तेईस डिग्री है। तो भारत कहाँ पे स्थित है पूछेगा, भारत जो है मैप में, मैप में भारत कहाँ पे स्थित, उत्तरी पूर्वी। यहाँ से देखेंगे तो हमारा क्या पूर्वी हिस्सा है इस साइड का, और जीरो डिग्री के ऊपर है तो क्या है, उत्तरी है। तो पूर्वी उत्तरी गोलार्ध में हमारा भारत कहाँ है, पूर्वी उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। भारत हमारा कहाँ स्थित है, पूर्वी और उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। याद रखिएगा, भारत हमारा पूर्वी और उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। भारत हमारा कहाँ है, पूर्वी और उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। किसी को नहीं भूलना चाहिए, क्वेश्चन पूछ देता भारत हमारा किस गोलार्ध में, तो दे देगा उत्तरी गोलार्ध, पूर्वी गोलार्ध, दक्षिणी गोलार्ध या उत्तरी पूर्वी गोलार्ध। तो हमारा उत्तरी पूर्वी गोलार्ध होगा, ठीक है। अब बताइए भारत का क्षेत्रफल कितना है, तो भारत का क्षेत्रफल है कितना, बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ कितना तिरसठ, तिरसठ क्या है किलोमीटर स्क्वायर है। ये भारत का क्या है, भारत का क्षेत्रफल दो लाख कितना है, कितना है दो सॉरी तीन लाख अट्ठाईस हज़ार कितना है, बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ, सॉरी बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ, ठीक है। कभी कभी कंफ्यूज कर देती हैं सारी चीज़ें, ठीक है। चलिए आइए चलते हैं, भारत का नॉर्थ साउथ विस्तार बताइए, भारत का जो है नॉर्थ और साउथ विस्तार कितना है, मतलब पश्चिम, नॉर्थ का मतलब आप क्या, नॉर्थ का मतलब होगा उत्तर, ऊपर क्या होता है उत्तर होता है, नीचे क्या होता है दक्षिण होता है, इस साइड क्या होता है पूर्व है, ये हमारा क्या है पश्चिम। तो पूछ रहा है नॉर्थ से लेके यहाँ से यहाँ तक लेके डिस्टेंस कितनी है। भारत का परिचय पढ़ लें, पहले भारत के परिचय के बारे में पढ़िए जो है, ठीक। यहाँ से यहाँ से लेके कितनी डिस्टेंस है, तो ये हमारा कितना है बत्तीस चौदह किलोमीटर, बत्तीस चौदह किलोमीटर की डिस्टेंस है, ठीक है। नॉर्थ से लेके इंदिरा कॉल, इसका पॉइंट क्या होता है इंदिरा कॉल होता है, यहाँ इंदिरा पॉइंट, इंदिरा कॉल से इंदिरा पॉइंट तक हमारा कितना है बत्तीस चौदह किलोमीटर, बत्तीस चौदह किलोमीटर। इस चीज़ को आप याद रखेंगे कितना है, ये वाली लाइन कितनी है बत्तीस चौदह किलोमीटर, ठीक। और पश्चिम से लेके पूर्व यानी गुजरात से लेकर के कहाँ तक, ये हमारा अरुणाचल प्रदेश यहाँ पड़ता है, और यहाँ पे क्या पड़ता है गुजरात पड़ता है, ठीक। क्या पड़ता है गुजरात, ठीक। आराम आराम से एकदम पढ़ा रहा हूँ, ज़्यादा जल्दबाजी एकदम नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। आराम आराम से पढ़िए आप लोग, सारी चीज़ें समझ में आनी चाहिए। जिसको समझ में नहीं आएगा वो कमेंट बॉक्स में बताएगा, इस चीज़ को दोबारा बताया जाएगा, ठीक है। तो कितनी डिस्टेंस है उनतीस तैंतीस किलोमीटर, कितनी है उनतीस तैंतीस किलोमीटर। पश्चिम से लेके पूर्व तक जो डिस्टेंस है वो क्या है उनतीस तैंतीस किलोमीटर। मेरे ख्याल से ये चीज़ें समझ में, मैं विद मैप समझाने की कोशिश किया हूँ, ठीक है। जब मैं स्टार्टिंग में तैयारी कर रहा था तब देखिए आप लोग मैप ऐसे मेरे मैप सही से बनते नहीं थे, तो अब तो बहुत अच्छा बन जाता है, ठीक है। चलिए, तो सीखना है सबसे बड़ी बात, सीखना। आप अगर अपने अंदर जुनून ला देंगे कि हाँ मुझको इस चीज़ को सीखना है, तो इंसान कुछ भी कर सकता है, ठीक है। बस अंदर जुनून होना चाहिए, ठीक। चलिए अब हम पढ़ते हैं पश्चिम बंगाल समुद्र के साथ अंतर्राज्यीय सीमा, अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है, ठीक है। अंतर किसके साथ, बांग्लादेश के साथ, ठीक। अब आइए वाला मैप जो हमारा था, मैं आपको बताता हूँ कहाँ पे है पश्चिम बंगाल, ठीक। इसी मैप में, ठीक। ये वाला जो हिस्सा है यहाँ पे, यहाँ से ये सब हमारा क्या है पश्चिम बंगाल है, ठीक। कौन सा है पश्चिम बंगाल, ठीक। यहीं पे हमारा क्या है, यहाँ पे है बांग्लादेश, तो हमारा बांग्लादेश है, ठीक है, बांग्लादेश, ठीक। जिसकी कैपिटल कहाँ है ढाका है। और यहाँ की जो पीएम है शेख हसीना जुल्फ, जिसे उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत ने क्या किया था, आज़ाद करवाया था, ठीक है। ये पहले क्या पूर्वी पाकिस्तान कहलाता था, क्या कहलाता था पूर्वी पाकिस्तान, ठीक। चलिए हम दूसरी लाइन में नहीं घुसेंगे, ठीक है। आइए अपना Geography पे ही फोकस करते हैं। गुजरात, गुजरात देखिए, गुजरात भी समुद्र के साथ पाकिस्तान से सीमा साझा करता है। गुजरात हमारा यहाँ पे है, ठीक है। ये वाला हमारा हिस्सा क्या है गुजरात, तो यहीं पे हमारा क्या है पाकिस्तान भी है, ठीक। ये सब लगा हुआ पाकिस्तान है। तो क्या करता है समुद्र के साथ गुजरात के साथ सीमा साझा करता है, ठीक है। पाकिस्तान, इसको बोलते हैं नल्ला पाकिस्तान, बहुत फेमस हो चुका है नल्ला पाकिस्तान, ठीक है। चलिए आइए चलते हैं आगे। नल्ला पाकिस्तान वर्ड क्या है बहुत फेमस हो चुका है, ठीक है। चलिए आइए, गुजरात के साथ सीमा, त्रिपुरा बांग्लादेश की तीनों ओर से घिरा है, देख लीजिए मैप में ही देख लीजिए। आइए मैप में दिखा देता हूँ मैं। ये हमारा क्या है त्रिपुरा है, ये ऐसे रहता है। मैं इसको विथ मैप गया है, ठीक है। फिर क्या हुआ है ऐसे होकर के ऐसे होकर के चल जाता है। तो ये हमारा ये वाला जो है, ये सब हमारा क्या है, इस साइड जो हमारा ये बांग्लादेश है, ये हमारा क्या है, ये त्रिपुरा है, ठीक है। त्रिपुरा, त्रिपुरा तीनों ओर से क्या बांग्लादेश से घिरा हुआ है, ठीक है, बांग्लादेश से क्या है, घिरा हुआ है, ठीक। चलिए आगे चलते हैं। सीमा साझा किसके किसके, मध्य प्रदेश, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, झारखंड, पांच राज्य ना तो समुद्री सीमा साझा करते हैं और ना ही, याद रखिएगा, मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश तो भारत का मिड, मिड जो क्या है, मिडिल राज्य है, सबसे बीच वाला राज्य है जो मध्य प्रदेश है, ठीक है। और तेलंगाना अभी जो हाल ही में किससे कट के बना है, तो एपी आंध्र प्रदेश से कट के बना है, ठीक। और छत्तीसगढ़, झारखंड, हरियाणा, पांच राज्य जो है ना तो अंतर्राज्यीय, अंतर्राष्ट्रीय और ना ही क्या है समुद्री सीमा साझा करते हैं। स्थल रुद्ध हैं भारत के, क्या है स्थल रुद्ध तो नहीं कहा जा सकता है क्योंकि किसी से भी नहीं सीमा साझा करते हैं, स्थल रुद्ध भी कहा जा सकता है, बाकी किसी राष्ट्र से या देश से सीमा साझा नहीं कर करते हैं, ठीक है। सेवन सिस्टर के बारे में आइए पढ़ते हैं। सेवन सिस्टर उसका एक भाई भी है यहाँ पे, इसका सात बहन है और एक भाई है जिसका नाम क्या है, सिक्किम, ठीक है, सिक्किम। पूर्वी राज्यों की श्रेणी में सिक्किम आता है, ठीक है, पूर्वी राज्यों की श्रेणी में सिक्किम आता है, बट ये सेवन सिस्टर में शामिल नहीं है। सेवन सिस्टर में कौन कौन शामिल है, अरुणाचल प्रदेश है, ठीक, असम है, ठीक, नागालैंड है, मणिपुर है, मिजोरम है, त्रिपुरा है, मेघालय है, ठीक, मेघालय है, ठीक। सिक्किम किससे सीमा साझा करता है, तो यहाँ तक जो है हमारा सिर्फ एक राज्य के साथ सीमा साझा करता है, वो कौन है, सिर्फ पश्चिम बंगाल से सीमा साझा करता है। किसके साथ, केवल एक राज्य से सीमा साझा करता है, उसका नाम क्या है, पश्चिम बंगाल। एक राज्य से सीमा साझा, और एक दो राज्य हैं जो एक राज्य से सीमा साझा करते हैं, एक मेघालय हमारा असम से करता है, बस मेघालय और सिक्किम सिर्फ एक राज्य से सीमा साझा करते हैं। असम जो क्या करता है, किससे किससे करता है, असम से करता है। मेघालय किससे करता है, सिर्फ असम से करता है, ठीक। यहीं पे बहुत सारे क्वेश्चन बन जाएगी। अब देखिए हमारा क्या था, सिक्किम यहाँ पे था, ठीक, क्या था यहाँ पे सिक्किम। तो सिक्किम किससे किससे सीमा साझा करता है, तो इधर हमारा बांग्ला क्या है, नेपाल है, ठीक है, इस साइड हमारा क्या नेपाल है, और भारत के इस साइड कौन है, भूटान है, ये ऊपर कौन है, तिब्बत है। तो भूटान, नेपाल और तिब्बत के साथ सीमा साझा करता है कौन, सिक्किम, ठीक है, सिक्किम। सिक्किम किसके किसके साथ साझा करता है, नेपाल, भूटान और तिब्बत के साथ। जो अरुणाचल प्रदेश हमारा किसके साथ सीमा साझा करता है, तो म्यांमार, म्यांमार, भूटान और किसके साथ, और ऊपर तिब्बत या चीन के साथ करता है, ठीक है, चीन के साथ करता है। चलिए आइए, मेरे ख्याल से सेवन सिस्टर आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है। <clears throat> चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमारा क्या है, भारत का दक्षिणतम बिंदु। भारत का क्या है, दक्षिणतम बिंदु। जो हमारा दक्षिणतम बिंदु है वो कौन सा है, बताएंगे आप लोग।
ठीक है, ये हमारा ये वाला पॉइंट जो हमारा कितना है, कितना बताइए, चार अंश कितना है, इतना है, जिसको हम इंदिरा पॉइंट या पारसेन या पिग्मिलियन या लाहिचिंग कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, ये हमारा नहीं है, ये हमारा आठ डिग्री चार मिनट है, ठीक है, आठ डिग्री चार मिनट है, जो हमारा अंडमान और निकोबार में स्थित है, वो हमारा जो है कितना है, चार अंश और कितना है, सॉरी छः अंश चार मिनट उत्तरी अक्षांश है, उत्तरी अक्षांश है, ना कि दक्षिणी अक्षांश करेंगे। बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि हमारा भारत क्या उत्तर पूर्वी में है, तो इसलिए हम उत्तरी अक्षांश कहते हैं, क्योंकि इसके जो भूमध्य रेखा है इसके बहुत नीचे से जाती है, ठीक है, भूमध्य रेखा, ठीक, याद रखेंगे। तो भूमध्य रेखा के ऊपर वाले भाग को क्या कहते हैं, उत्तरी अक्षांश कहते हैं, नीचे वाले भाग को क्या कहते हैं, दक्षिणी, ठीक। तो जो इंदिरा पॉइंट में दो, उसका कितना नाम है एक इंदिरा पॉइंट का, पार्सेन, पिग्मिलियन और लाहिचिंग, कितना, पार्सेन, पिग्मिलियन और लाहिचिंग, मैंने यहाँ लिखा है, आप लोग पढ़ लीजिए, ठीक है, तीन नाम है इंदिरा पॉइंट के, ठीक है। कहाँ पे स्थित है, तो ग्रेट निकोबार में, कहाँ पे, ग्रेट निकोबार में, ठीक है, निकोबार में, याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। चलिए आगे चलें कि आज यहीं पे रोक दें, जो जैसा आप लोग कहिए। चलिए थोड़ा सा और देख लीजिए, ठीक है। भारत का उत्तरी, उत्तरी बिंदु कौन सा है, उत्तरी मतलब उत्तरी बिंदु का मतलब ये वाला पॉइंट कौन सा है, उत्तरी पॉइंट, और ये वाला दक्षिणी। ये इस वाले पॉइंट को इंदिरा कॉल कहते हैं, मैंने कितनी बार बता चुका है इसको, इंदिरा कॉल कहते हैं। इस वाले पॉइंट को कहते हैं इंदिरा, इंदिरा पॉइंट कहते हैं, ठीक है। पिग्मिलियन, लाहिचिंग जो भी है इसका नाम, तीन नाम है, ठीक है, पार्सेन, पिग्मिलियन, ठीक, ग्रेट निकोबार में स्थित है, ठीक। प्रायद्वीप किसे कहते हैं, आप देखिए प्रायद्वीप बहुत लोगों को जो तीन ओर से जो पानी से घिरे रहते हैं, ठीक है, तीन ओर पानी से क्या रहते हैं, घिरे रहते हैं तीनों तरफ, उसको भारत के प्रायद्वीप इसको बोलते हैं प्रायद्वीप। प्रायद्वीप में कौन कौन से आते हैं हमारे, जो गुजरात भी का कुछ हिस्सा आता है, गुजरात आ गया हमारा, महाराष्ट्र आ गया, ठीक, महाराष्ट्र एम से महाराष्ट्र हो गया, जी से गोवा हो गया, के से कर्नाटक हो गया, के से केरल हो गया, टी एन से तमिलनाडु हो गया, ठीक है, एपी से आंध्र प्रदेश हो गया, यू से उड़ीसा हो गया, ठीक है, पी से पश्चिम बंगाल का भी कुछ हिस्सा आता है, ठीक है। तो हमारे जो है क्या है, तीन ओर से क्या घिरे हुए भूभाग को क्या कहते हैं हम, प्रायद्वीप कहते हैं, ठीक है। तीन ओर से जल से घिरे हुए भूभाग को क्या कहते हैं, प्रायद्वीप कहते हैं। एक इसके जो भारत के जो प्रायद्वीप के जो पूर्वी हिस्सा है, पूर्वी हिस्से में बंगाल की खाड़ी है, ठीक है, उसी में क्या है, उसी का पार्ट है अंडमान निकोबार। ना अंडमान निकोबार कहाँ, बंगाल की खाड़ी में ही स्थित है, ठीक है। हिंद महासागर जस्ट भारत के दक्षिण में स्थित है, ठीक है। और अरब सागर भारत के क्या पूर्वी हिस्से में पड़ता है, ठीक है, पूर्वी, पूर्वी हिस्से में, सॉरी पूर्वी नहीं पश्चिमी, कहाँ पे पड़ता है, पश्चिमी हिस्से में पड़ता है, कहाँ पे, पश्चिमी अरब सागर, ठीक। इसी में है जो है खंबात की खाड़ी यहाँ पे हमारी पड़ती है, ठीक है, खंबात, खंबात की खाड़ी यहाँ पे हमारी कच्छ की खाड़ी पड़ती है, कौन सी, कच्छ की, कच्छ की खाड़ी, यहीं पे कच्छ का रण भी है, यहाँ पे हमारे का गधे पाए जाते हैं, ठीक है। कच्छ के रण में क्या पाए जाते हैं, गधे पाए जाते हैं, ठीक। चलिए, लक्षद्वीप हमारा अरब सागर में स्थित है। लक्षद्वीप, इसमें छत्तीस द्वीप हैं, ठीक है। लक्षद्वीप में कितने द्वीप हैं, छत्तीस द्वीप हैं। चलिए आइए चलते हैं। कोलबा प्रायद्वीप मुंबई में पड़ता है, याद रख लीजिए। कोलबा प्रायद्वीप हमारा कहाँ, मुंबई में पड़ता है, ठीक है। सालसेट द्वीप पर स्थित है हमारा मुंबई, सालसेट द्वीप पर, याद रखिएगा। क्वेश्चन कई बार पूछा है, मुंबई किस द्वीप पर स्थित है, तो सालसेट द्वीप पर स्थित है, ठीक है। वर्ली प्रायद्वीप, कोलबा प्रायद्वीप, ये सब मुंबई में स्थित है। काठियावाड़, काठ नाम से ही याद है, काठियावाड़ गुजरात में। जाफना प्रायद्वीप, जाफना श्रीलंका का, जाफना प्रायद्वीप कहाँ का है, श्रीलंका का, ठीक है। जाफना हमारा कहाँ का है, श्रीलंका का, ठीक है, याद रखेंगे ना आप लोग। जाफना, जाफना कहाँ पड़ता है, जाफना, ठीक है। जाफना हमारा कहाँ पड़ता है, जाफना प्रायद्वीप, जाफना प्रायद्वीप हमारा श्रीलंका में पड़ता है, ठीक, श्रीलंका। पाक जल संधि द्वारा क्या होता है, श्रीलंका, पाक, श्रीलंका और भारत क्या होती है, भारत के बीच कौन सी जल संधि है, पाक जल संधि है, पाक जल संधि है, ठीक है, पाक जल संधि है, ठीक। चलिए आइए, तो हम सोच रहे हैं आज के लिए इतना ही कर दिया जाए, नहीं तो आप लोगों को दिक्कत होने लगेगी, ज़्यादा हो टाइम हो जाएगा, ठीक है। तो वीडियो को क्या करिए, शेयर करिए। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो हमारे Telegram channel Indresh Yadav official से क्या करिए, जुड़ जाइए, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करिए। और आज हम हिंदी की भी हमारी एक क्लास आएगी, छोटी सी क्लास आएगी लेकिन आएगी जो है, ठीक है। मिक्स्ड क्वेश्चन रहेंगे या किसी टॉपिक पे बताइए कर देते हैं। टॉपिक तो हमारा काल बचा था, क्रिया हमारी समाप्त हो गई थी, काल, काल के बाद हम अव्यय स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो मैं सोच रहा हूँ आज, आज डाल देता हूँ नौ, नौ या आठ बजे रात में, जैसा आप लोग कहिए, आज डाल दूँ या कल, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे, उसी हिसाब से डाल दूँगा, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।